Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं सूजी का एक यूनिक नाश्ता। तो मैंने यहाँ में एक कढ़ाई ले लिया है, उसमें मैं ऑयल डालूंगी। मैं यहाँ में रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। यहाँ में मैंने 2 चम्मच रिफाइंड तेल डाला है। अब मैं यहाँ में जीरा डालूंगी। मैं यहाँ में करी पत्ता डालूंगी, मैंने इसको बारीक काट लिया। अब मैं यहाँ में 1 कप पानी डालूंगी। मैं यहाँ में लाल मिर्च डालूंगी, उसको मैंने अच्छे से कूट लिया था। मैं यहाँ में 1 चम्मच नमक डालूंगी। आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हैं। मैंने यहाँ में बारीक सूजी 1 कप ले लिया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी। हमें इसको धीरे धीरे ढालना है और मिक्स करते जाना है। देखिए सूजी ने पानी को ऑब्जॉर्ब कर लिया है। मैं इसको 5 मिनट के लिए ढक के रख दूंगी। मैंने यहाँ में 2 आलू को कद्दूकस कर लिया है। अभी ये गर्म है तो अब हम इसमें डाल देंगे आलू को, मिक्स कर लेंगे एकदम अच्छे से। मैं इसमें 1 चम्मच रिफाइंड ऑयल डालूंगी, मिक्स कर लेंगे। मैंने इसको अच्छे से गूँथ लिया है, ये ठंडा हो चुका है। हमें थोड़ा सा ले लेना है, हमें ऐसे रोल करना है। अब हम यहाँ में रोल कर लेंगे। देखिए मैंने इसको कितना बड़ा बना लिया है। अब हम इसको काटेंगे थोड़ा थोड़ा। हमें सबको ऐसे कर लेना है। हमें इसको एकदम स्क्वायर शेप में बना लेना है। हमें सबको ऐसे ही बना लेना है। देखिए इतना अच्छे से ये बन चुका है। देखिए मैंने 2 प्लेट ये स्क्वायर शेप का बना लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। मैंने यहाँ में फ्राई पैन ले लिया है। अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। मैं यहाँ में रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। मेरा तेल गर्म हो चुका है। अब मैं एक एक करके डालूंगी। देखिए हमें अच्छे से रख लेना है। देखिए ये क्रिस्पी हो चुका है और हमें इसका फ्लेम एकदम हाई रखना है। जब तक तेल गर्म ना हो तब तक हमें नहीं डालना है। ये क्रिस्पी हो चुका है। अब मैं इसको निकाल लूँगी।
ये बहुत टेस्टी लगता है, आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करना। हमें सबको ऐसे ही फ्राई कर लेना है। मैंने यहाँ में सबको सर्व कर लिया है और ये बहुत क्रिस्पी बना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.